आज के समय में आलू के बिना किसी सब्जी की कल्पना ही नहीं की जा सकती है और आलू का इस्तेमाल एक नहीं बल्कि लोग कई तरह से करके इसके लुत्फ को उठाती है। आलू बच्चे से लेकर बड़े हर किसी की पसंद होता है। आलू से आप कई तरह की रेसिपी भी तैयार कर सकती है। साथ ही आलू पोषक तत्वों से भी भरपूर होता है। आलू खाने से आपके स्वास्थ्य को बहुत फायदा होता है। साथ ही बच्चों के लिए इसे एक अच्छा आहार भी माना जाता है। साथ ही आप इसे बच्चों के भोजन में कई तरह से इस्तेमाल भी कर सकते हैं। परंतु कई लोगों का मानना भी है जहां आलू के इतने सारे फायदे हैं, वहां आलू खाने से कई तरह के नुकसान भी होते हैं, जैसे कि आलू आपकी बॉडी की परफेक्ट शेप को खराब कर सकता है, क्योंकि इसे ज्यादा मात्रा में खाने से व्यक्ति का वजन बढ़ जाता है। और साथ ही गठिया के रोगियों के लिए आलू का सेवन फायदेमंद होने के साथ नुकसानदायक भी है। आलू में भरपूर मात्रा में मौजूद स्टार्च और कार्बोहाइड्रेट गठिया के मरीजों का वजन बढ़ाकर उनके लिए समस्या खड़ी कर सकता है। इसके अलावा आलू का सेवन करने से आपको फायदा ही होता है। तो आइए विस्तार से जानते हैं कि आलू खाने से आपको कौन-कौन से नुकसान होते हैं और कौन से फायदे होते हैं। वजन बढ़ जाता है। आलू का ज्यादा मात्रा में सेवन करने से आपका वजन बढ़ जाता है, परंतु यदि आप आलू को डीप फ्राई करके या ज्यादा मसालों का इस्तेमाल करके नियमित रूप से इसका सेवन करते हैं तो ही आपका वजन बढ़ता है। परंतु यदि आप उबले हुए आलू का सेवन करते हैं तो इसके कारण आपको हमेशा शारीरिक रूप से फायदा हो होता है। साथ ही आलू के छिलके का सेवन और आलू का रुपए पीने से भी आपको तरह-तरह के फायदे होते हैं। और गठिया के रोगियों को खासकर ज्यादा आलू का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये उनके लिए नुकसानदायक हो सकता है। ठंड से बचना है तो इन चीजों को खाएं। मधुमेह के मरीजों के लिए होता है नुकसानदायक। मधुमेह के रोगियों के लिए आलू का सेवन नुकसानदायक होता है, क्योंकि आलू का अधिक सेवन करने से ये आपके शरीर में ग्लूकोज की मात्रा को बढ़ाता है, जिसके कारण इसका असर आपके हृदय पर पड़ता है। इसीलिए मधुमेह के रोगियों को इसका सेवन नहीं करना चाहिए और खासकर उनको जिनका वजन अधिक होता है।